हेलो फ्रेंड्स, आपने आज देखा रहेगा कि फिन Nifty से ज्यादा BANKNIFTY ने बाजी मार ली। दो एनालिसिस किया था, दोनों को दोनों फंटास्टिक चला। जो व्हाट्सएप कम्युनिटी पे लोग थे उन वो ट्रेड लेके बहुत ज़्यादा खुश हो गए। अगर आपने ये ट्रेड मिस किया तो डेफिनेटली आपने हमारी कम्युनिटी नहीं ज्वाइन की रहेगी। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप जो नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप लिंक है उसे क्लिक करके हमारी कम्युनिटी ज्वाइन कीजिए। आइए देखते हैं ये दो ट्रेड क्या थे। सबसे पहला जो ट्रेड था आप देखोगे BANKNIFTY का आ, हमने सीई का एनालिसिस किया था, ओके। और आ, क्या ये था, यहाँ पे लगभग एंट्री थी और आप देखोगे लगभग ये सारे के सारे टारगेट्स मीट हो गए। Second, in fact this was the second trade और ये लगभग लगभग 600 तक गया, ओके, 39,400 का। वैसे ही 39,500 का भी आप देखोगे फंटास्टिक चला, दोनों के दोनों ट्रेड्स फंटास्टिक गए। तो ये दोनों BANKNIFTY के ट्रेड्स थे, दोनों ने बहुत अच्छा कमाया लोगों ने। आगे देखेंगे सबसे पहले क्या है तो आप देखोगे यहाँ पे टॉप गेनर्स में सर्विसेज, फाइनेंस और सर्विसेज का तो मोस्टली अदानी की कंपनीज रहते हैं। IT थोड़ी सी नीचे थी, क्रॉम्पटन, HDFC, AMC, HDFC life ऊपर थे, गेल, LTTS, metropolis नीचे थे। बट इतना कुछ बड़ा रीजन नहीं है टॉप सेलर या टॉप गेनर्स बनने के पीछे, तो हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे। Federal Reserve face tough decision to increase rate. अब प्रॉब्लम क्या हो रहा है आप देखो, जैसे जैसे रेट इंक्रीज हो रहे हैं बहुत सारे बैंक्स में गफला निकल रहा है। Signature Bank, SV, Silicon Valley Bank, Credit Suisse, इतने सारे बैंक्स में प्रॉब्लम निकल रहा है। तो अब मार्केट को लग रहा है कि फेड यहाँ से रेट बढ़ाने में डेफिनेटली डर जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर और बढ़ाते गया तो ये बैंक्स पूरे पूरे बैंकरप्ट हो जाएंगे। तो वेडनेसडे को फेड का रेट हाइक का डिसीजन है, वेरी हाई चांसेस कि फेड फिलहाल टेम्पररी रोक देगा और जैसे ही वो रोक देगा मार्केट झट से ऊपर जाएगा। So we will be really looking at Fed कि फेड कैसे रिएक्ट करेगा। अब ये आप देखोगे चार्ट है, फेड ने क्या किया था, दो अढ़ाई तक बढ़ा के 2020 के आसपास था, जब नीचे गिरा मार्केट रिसेशन के टाइम पे, कोरोना के टाइम पे, तो ऑलमोस्ट जीरो के आसपास था। अब यहां से बढ़ाते बढ़ाते चार साढ़े चार हार्डली मैं कहूंगा एक साल में भी नहीं हुआ है। तो इतना फास्ट जो रेट हाइक हुआ है, डेफिनेटली लोग कह रहे थे, बैंक वाले चिल्ला रहे थे कि किसी ना किसी के जान ये फेड निकालने वाला है, और अब जाके रिजल्ट्स दिखने लगा है। तो हम डेफिनेटली रुकेंगे फेब्रुअरी वेडनेसडे को क्या होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है। अब क्रूड ऑयल अगर आप देखोगे तो ये इंडिया के प्राइसेस है। क्रूड ऑयल कहाँ पे चल रहे थे, थर्टीन को 110 और फिलहाल जो है वो 66 बैरल डॉलर पर बैरल चल रहा है। अब यहाँ पे जानने वाली चीज कैसी है तो और विंडफॉल टैक्स सरकार ने कम कर दिया है टू थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर टन। इसका डेफिनेटली इफेक्ट कहाँ पे होगा? इन्फ्लेशन पे होगा। इन्फ्लेशन कम होना चालू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन और सभी जगह पे जो ऑयल लगता है, पेट्रोल लगता है, उसके प्राइसेस कम होंगे। तो ये डेफिनेटली एक बहुत अच्छा डिसीजन है। और आप देखोगे इंडिया में इन्फ्लेशन अभी भी कंट्रोल में है, यूएस में ऐसे नहीं होगा। एक तो रेट हाइक नहीं कर सकते, बैंक डूब जाएगी, रेट हाइक नहीं करेंगे तो इन्फ्लेशन बढ़ने लगेगा। तो यूएस बहुत प्रॉब्लम में है, इंडिया अच्छे खासे पोजीशन में है। और यही चीज आने वाले दिनों में, अभी नहीं, छह या सात महीने में इंडियन स्टॉक मार्केट में भी दिखाई देगा। 300 करोड़ का जो ये था, ये एनएसई स्कैम को-लोकेशन केस आपको पता रहेगा। तो सेबी ने क्या किया था, एनएसई को बोला था आप 300 करोड़ डिपॉजिट करो। सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रही है, आप 300 करोड़ आपके पास ही रखो, बट अगर आप केस हार गए तो बाद में आपको इंटरेस्ट के साथ, okay, however the refund is contingent on the exchange agreeing to return the amount with interest, यानी कि आप आपके पास ही रखो, कंटिंजेंट uh, करके उसको बैलेंस शीट में डालो, बट अगर केस हार गई तो 300 करोड़ प्लस इंटरेस्ट के साथ आपको सेबी को देना पड़ेगा। uh, वैसे भी देखोगे ऐसे या वैसे इतना बड़ा चीज नहीं है, बट 300 करोड़ एनएसई को देना है क्योंकि को लोकेशन का गफला तो डेफिनेटली एनएसई ने किया था। अब आईएमएफ ने क्या किया है, तीन बिलियन डॉलर का श्रीलंका को बेल आउट दिया है and it is really good, क्योंकि श्रीलंका भी अभी आप देखोगे धीरे धीरे इंप्रूव करते जा रही है। तो it's a historic milestone and yes, आगे जाके श्रीलंका थोड़ी सी स्टेबल होने के चांसेस है। बट जो हमारे दूसरे नेबर्स है पाकिस्तान, वो कह रहे हैं कि हम अच्छा कर रहे हैं, आईएमएफ के साथ भी बातचीत चल रही है, बट एक बार श्रीलंका निकल जाएगा, बट पाकिस्तान हमें सबको डाउट है कि नहीं निकलेगा क्योंकि एटीट्यूड में प्रॉब्लम है। तो बस आज के इसमें इतना ही। अगर आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन को हिट करना, और मैं कल आपको वापस मिलूंगा ऐसे ही इंटरेस्टिंग एनालिसिस के साथ।